Good morning students, myself doctor Bharat Singh Meena from government college Kota. आज हम केमिकल बॉन्डिंग सेकंड में IONIC SOLIDS के अंतर्गत जो आयनिक संरचनाओं के विभिन्न प्रकारों के प्रकारों के बारे में अध्ययन कर रहे थे, उन्हीं प्रकारों में से आज हम ए बी थ्री टाइप की संरचना, ए टू बी थ्री टाइप की संरचना और ए बी व ए बी टू प्रकार के यौगिकों की संरचना को प्रभावित करने वाले कारक के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। इससे प्रीवियस लेक्चर में हमने ए बी प्रकार की संरचना, ए बी टू प्रकार की संरचना के बारे में अध्ययन किया था। उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम प्रारंभ करने जा रहे हैं। वो टॉपिक है हमारा ए बी थ्री टाइप की संरचना या structure of A B three, जिसका एग्जाम्पल हम लेते हैं C R C L three. जैसा कि इसकी स्ट्रक्चर से आपको ये पता चल रहा है, इसके फॉर्मूला से आपको ये पता चल रहा है कि इसका सी आर के परमाणु की संख्या एक है, जबकि क्लोरीन के जो परमाणु की संख्या है वो तीन है। अर्थात क्लोरीन के परमाणु की संख्या क्रोमियम के परमाणु की संख्या से तिगुनी है, या क्रोमियम की परमाणु संख्या क्लोरीन की परमाणु संख्या से वन अपॉन थर्ड है। अब इनका जो त्रिज्या अनुपात है वो भी आपका कितना होगा, जीरो पॉइंट थ्री होगा। और इनकी जो कोऑर्डिनेशन नंबर होगी वो भी इसी अनुपात में होगी, छः अनुपात दो। यहाँ पर C R three plus ion कैसा होगा, अत्यंत छोटे आकार के कारण कैसे गुण होंगे उसमें, सहसंयोजक गुण अधिक होंगे। और सहसंयोजक गुण होने से इसकी जो संरचना होगी वो कैसी होगी, आपकी परतीय संरचना होगी। और सी एल आयन के लिए जो व्यवस्था होगी वो होगी आपकी सी सी पी, या कहें उसे घनीय निबिड़ संकुलित व्यवस्था। सी एल तलों के प्रत्येक जोड़े के मध्य टू अपॉन थ्री अष्टफलकीय छिद्रों में क्रोमियम थर्ड आयन फिट रहते हैं, जबकि वन अपॉन थर्ड अष्टफलकीय छिद्र कैसे रहेंगे, रिक्त रहेंगे। आप यहाँ देखिए टू अपॉन थ्री अष्टफलकीय छिद्रों में तो क्रोमियम आयन फिट होंगे, जबकि रिमेनिंग वन अपॉन थ्री है उसमें अष्टफलकीय कैसे होंगे, रिक्त होंगे। इसी प्रकार से सी एल तलों के दूसरे जोड़े के मध्य में कोई धातु परमाणु नहीं होता, वो केवल स्थिर वैद्युत आकर्षण बल द्वारा ही परस्पर बंधे रहते हैं।
इस प्रकार एकांतर क्रम में Cl minus तलों के एक जोड़े के मध्य टू अपॉन थर्ड अष्टफलकीय छिद्र क्रोमियम द्वारा भरे रहते हैं, जबकि दूसरे जोड़े के मध्य कोई धातु आयन नहीं होता है। अब क्या होगा, इससे कुल मिलाकर अष्टफलकीय छिद्रों में वन अपॉन थर्ड छिद्र भरते हुए क्रोमियम सी एल थ्री की परतीय संरचना बनती है। बिल्कुल ऐसी संरचना अन्य किसी यौगिक की ज्ञात नहीं है जैसी संरचना आपकी C R C L three की ज्ञात है। C R B R three, F E C L three तथा आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ के ट्राई आयोडाइडों की संरचना वैसी तो वैसे देखने में तो कैसी होगी, वो परतीय होगी और वहाँ पर एक अंतर होगा। वो अंतर क्या होगा, सी एल परमाणु सी सी पी के स्थान पर एच सी पी व्यवस्था में व्यवस्थित होते हैं। तो ये आपकी ए बी थ्री टाइप की संरचना थी और उसका उदाहरण था C R C L three. अब हम दूसरी जो इसका अन्य प्रकार है वो है आपका ए टू बी थ्री संरचना और इसका उदाहरण है A L two O three, जिसे कहें हम structure of A B A two B three या A L two O three. अब आप देखिए A L two O three शुष्क दो फॉर्म में पाया जाता है। कौन कौन सी फॉर्म में पाया जाएगा? एक तो होगा alpha A L two O three और दूसरा होगा gamma A L two O three. अब इन दोनों में क्या अंतर है? जो अल्फा है, अल्फा में A L two O three high temperature पर स्टेबल होगा और कोरंडम के रूप में नेचर में पाया जाएगा। यह हीरे बी एन एस I C के बाद चौथे नंबर का कठोरतम पदार्थ है। कौन सा? Alpha A L two O three. और ये शुद्ध अवस्था में कलरलेस होता है, लेकिन कुछ आयनों जैसे कौन-कौन से आयन हैं वो, आयरन, टाइटेनियम आदि की अशुद्धि से यह कीमती स्टोन हो जाता है, पत्थर हो जाता है। और किस किस के रूप में मिलता है फिर ये? नीलम, माणक आदि रतन रंगीन आयनों की अशुद्धि युक्त कोरंडम ही होते हैं। जो ये आपके नीलम और माणक जो रत्न हैं वो रंगीन आयनों की अशुद्धि युक्त क्या है, वो कोरंडम ही है। अब कोरंडम में एल्यूमिनियम व एक्स ऑक्सीजन का जो त्रिज्या अनुपात है वो इन दोनों का दोनों का कितना है, 0.38 होता है। क्रिस्टल में एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन की जो कोऑर्डिनेशन का नंबर है वो सिक्स रेसो फोर है और यहाँ पर जो इनकी व्यवस्था होगी वो होगी हेक्सागोनल क्लोजेस्ट पैकिंग, जिसे कहें एच सी पी व्यवस्था में क्रिस्टल के सभी ओ टू माइनस आयन व्यवस्थित हो जाते हैं और उनके अष्टफलकीय छिद्रों में से टू अपॉन थर्ड छिद्रों में एल्यूमिनियम आयन, एल्यूमिनियम आयन व्यवस्थित हो जाते हैं, लेकिन इसकी संरचना अधिक जटिल होती है। इनके क्रिस्टल में कई A L O six coordination group परस्पर सिरों, किनारों और फलकों का साझा किए हुए रहते हैं। इस प्रकार क्या होगा, एल्यूमिनियम थर्ड आयन छः ओ टू आयनों द्वारा घिरा रहता है, जिससे इसकी छः कोऑर्डिनेशन संख्या पूरी हो जाती है तथा इस व्यवस्था में चार ए एल थ्री आयन एक ओ टू आयन को चतुष्फलकीय रूप से निकटतम पैकिंग में घिरे रहते हैं और इस प्रकार A L three plus ion की कोऑर्डिनेशन संख्या ए एल ओ सिक्स के साथ साथ ओ टू माइनस की कोऑर्डिनेशन संख्या चार की पूर्ति होती है। तो ये आपके टाइप थे ए बी थ्री टाइप के बारे में हमने डिस्कस किया, उसकी संरचना के बारे में डिस्कस किया, उसका एग्जाम्पल हमने C R C L three लिया और यहाँ पर जो अंतिम स्ट्रक्चर थी वो थी ए टू बी थ्री, जिसका उदाहरण लिया हमने A L two O three की स्ट्रक्चर और उसके टाइप्स। उसके टाइप्स में एक तो था अल्फा और दूसरा था गामा। तो ये आपकी संरचनाएँ अब तक हमने इन टॉपिक्स में कवर की हैं। अब आपको इन संरचनाओं के यौगिक, जो ये संरचनाएँ हैं, ये प्रकार के यौगिकों की जो संरचनाएँ हैं, उनको कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं। तो अब आपका टॉपिक है ए बी व ए बी टू प्रकार के यौगिकों की संरचना को प्रभावित करने वाले कारक। तो उसमें जो सबसे पहला कारक है वो है ए व बी की संयोजकता, जिसे कहें valency of A and B. A and B की वैलेंसी किस प्रकार से ए बी यौगिकों के टाइप को प्रभावित करती है। इसमें क्या होगा कि ए और बी की वैलेंसी के बेस पर जो क्रिस्टल है उसमें क्या होगा, ए और बी के कणों की संख्या का डिटर्मिनेशन होगा और ए बी की संयोजकता समान होने पर क्रिस्टल में जो प्रेजेंट कैटायन और एनायन होंगे उनकी संख्या भी कैसी होगी, समान होगी, क्योंकि ए बी की वैलेंसी समान है इसलिए उनके कैटायन और एनायनों की नंबर भी इक्वल होगी।
आप NaCl का उदाहरण देख सकते हैं, इसी प्रकार से सीजियम क्लोराइड का उदाहरण भी देख सकते हैं, उनमें किस प्रकार से कैटायन और एनायन की संख्या पाई जाती है। इसके विपरीत आप कैडमियम आयोडाइड की सतह संरचना युक्त क्रिस्टलों में जितने परमाणु कैडमियम के होंगे उससे दुगने परमाणु किसके होंगे, आयोडीन के होंगे। देखिए आप सी डी आई टू, तो यहाँ साफ नजर आ रहा है कि आयोडीन की संख्या कैडमियम से दुगनी है। आयोडीन की दो सतहों के मध्य तो C, C D two plus ion होते हैं, जबकि अगली दो सतहों के मध्य का स्थान रिक्त होता है। ये था आपका ए बी की संयोजकता वाला कारक। दूसरा आपका जो फैक्टर है वो है ए व बी की आयनिक त्रिज्या। आयनिक त्रिज्या भी ए बी व ए बी टू प्रकार के यौगिकों की संरचना को प्रभावित करती है। किस प्रकार से प्रभावित करती है? देखिए, किसी अकार्बनिक यौगिक की संरचना उसके आयनों की त्रिज्या से बहुत अधिक प्रभावित होती है। आयनिक त्रिज्या से ही अवयवी कणों की कोऑर्डिनेशन नंबर का डिटर्मिनेशन होता है। उदाहरण के तौर पर आप देखिए, Na plus के आयनिक त्रिज्या का मान है 1.02 एंगस्ट्रॉम, जबकि सीजियम के आयनिक त्रिज्या का मान है 1.67 एंगस्ट्रॉम से कम होता है। अतः क्या होगा, NaCl में Na plus की कोऑर्डिनेशन नंबर कितनी होगी, 6। में NaCl की जो व्यवस्था होगी, संरचना होगी, वो होगी FCC, फलक केंद्रीय घनीय संरचना। जबकि इसी वर्ग के सदस्य सीजियम के क्लोराइड, सीजियम क्लोराइड में सीजियम प्लस की कोऑर्डिनेशन नंबर 8 में सीजियम की जो संरचना है वो है BCC, या कहें हम काय केंद्रीय घनीय संरचना के क्रिस्टलों का निर्माण होता है। तो आपने देखा उनकी त्रिज्या के मान के बिहाफ पर एक ही ग्रुप के होने के बावजूद भी उनकी संरचना, उनके क्रिस्टलों का किस प्रकार से निर्माण होता है, वो आपने NaCl और सीजियम क्लोराइड के उदाहरण के माध्यम से देखा। अब तीसरा जो फैक्टर है वो है ए व बी की विद्युत ऋणात्मकता, electronegativity of A and B. दो परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणात्मकता में बहुत अधिक अंतर और बहुत अधिक बहुत कम अंतर भी उन दोनों परमाणुओं के गुणों को प्रभावित करता है। किस प्रकार से करता है? यदि ए और बी की विद्युत ऋणात्मकता में अंतर अंतर होने से यौगिक के आयनिक गुणों का निर्धारण होगा और किसी यौगिक ए बी हो चाहे ए बी टू हो में ए व बी की विद्युत ऋणात्मकता का मान जितना अधिक होगा यौगिक में उतने ही अधिक आयनिक गुण होंगे। और उसके स्पष्ट रूप से धनायन व ऋणायन बनेंगे और ये आयन निबिड़ संकुलित जालक के रूप में व्यवस्थित होकर कठोर आयनिक क्रिस्टल का निर्माण करेंगे। और इसके विपरीत यदि ए और बी की विद्युत ऋणात्मकता या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कम अंतर है तो यौगिक क्या होगा? यौगिक में सहसंयोजक गुण अधिक होंगे और इनमें स्पष्ट रूप से आयन नहीं बनेंगे और ये परत संरचना वाले मृदु क्रिस्टलों का निर्माण करेंगे। अब है आपका फोर्थ जो कारक है वो है आपका जालक ऊर्जा। जालक ऊर्जा क्या है? किसी पदार्थ की क्रिस्टल इस प्रकार की हो, इसका डिटर्मिनेशन आयनिक त्रिज्या के अनुपात के साथ साथ किस पे भी निर्भर करता है? जालक ऊर्जा के मान पर भी निर्भर करता है। त्रिज्या अनुपात पर, त्रिज्या अनुपात पर तो करता ही है, साथ में जालक ऊर्जा के मान पर भी निर्भर करता है। और किसी पदार्थ के लिए ध्यान दें, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, किसी पदार्थ के लिए जालक ऊर्जा का मान जितना अधिक होगा वह उतना ही अधिक स्थायी होगा। ठीक है, जालक ऊर्जा की वैल्यू ज़्यादा है तो वो पदार्थ उतना ही अधिक स्थायी होगा। देखिए, किसी पदार्थ के त्रिज्या अनुपात का मान 0.732 से कम होने पर NaCl जैसी फलक केंद्रीय घनीय क्रिस्टल संरचना बनती है, जबकि 0.732 से अधिक होने पर उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर बढ़कर कितनी हो जाएगी? 8 हो जाएगी और उसकी सीजियम क्लोराइड जैसी काय केंद्रीय घनीय संरचना बनती है। इसी प्रकार से rubidium bromide R B B R में त्रिज्या अनुपात 0.76 होता है। इसके हिसाब से इसकी संरचना सीजियम क्लोराइड जैसी होनी चाहिए, लेकिन इसकी क्रिस्टल संरचना NaCl जैसी होती है। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि सीजियम क्लोराइड संरचना के लिए मेडुलंग स्थिरांक का मान 1.76267, तो NaCl के लिए मेडुलुंग स्थिरांक का मान 1.74756 के उच्च होता है। इस संरचना के लिए जालक ऊर्जा का मान भी उच्च होगा, कितना होगा? 0.86% होगा। लेकिन सीजियम क्लोराइड संरचना के उच्च अंतरायनिक दूरी के कारण इस संरचना के जालक ऊर्जा का मान 3% कम हो जाता है। अतः कुल मिलाकर NaCl संरचना के जालक ऊर्जा का मान सीजियम क्लोराइड से कम होता है और RbBr की क्रिस्टल संरचना NaCl जैसी होती है, सीजियम क्लोराइड जैसी नहीं होती। तो कई बार पूछ भी लिया जाता है क्या कारण है कि RbBr की क्रिस्टल संरचना NaCl जैसी होती है जबकि सीजियम क्लोराइड जैसी नहीं होती, तो इसका कारण जालक ऊर्जा में अंतर ही होता है। तो ये थे आपके प्रकार और जालक ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारक। Thank you.